श्रीमद्भागवत गीता। भगवान श्रीकृष्ण ने अर्जुन के माध्यम से संसार को गीता का उपदेश दिया था। गीता जरिया अर्जुन के मन कई संशयाएं थीं जो महाभारत युद्ध के आसपास लड़ रहे थे। युद्ध के वक्त पर बेचारे अर्जुन ने तनाव और संकट से परे हुआ देखा था कि उनके से युद्ध में भाग लेना भी ठीक न होगा क्योंकि युद्ध होने पर कई चिंताएं उठेंगी। इस युद्ध के बीच भगवान श्रीकृष्ण ने अर्जुन के दिल में उत्साह और ज्ञान का प्रकाश दिया। श्री कृष्ण ने उससे भगवद गीता का उपदेश दिया जिसमें संघर्ष के साधने का आदर्श दिखाया गया। उन्होंने उसे दिखाया कि दानवों के प्रति करुणा, शक्ति मनुष्यता और परमधर्म के प्रति आसक्ति अद्वितीय है। अर्जुन ने श्री कृष्ण के उपदेश को सुनते हुए अपने मन की समस्याओं का समाधान पाया और उसने युद्ध का सम्मा उठाया। यही श्रीमद्भागवत गीता की अद्भुत कहानी है, जो हमें सही मार्ग प्रदर्शित करती है जीवन के संघर्षों में सहायक होने के लिए। गीता का उपदेश हमें धर्म, कर्म और ज्ञान की महत्वपूर्णता को समझाता है और हमें सही निर्णय लेने में मदद करता है। संभावना भी किसी समृद्धि का तैयारनीय अवसर है। लेकिन इस प्रगति में तबादला आता है नाती या गोत्र, सामाजिक पद पक्ष प्रतिकूल और कठिनाइयों अनुभव कर सकती है। यदि हमारे जीवन में ऐसे परिस्थितियां उत्पन्न होता है तो हमें ढाकर हार नहीं मानना चाहिए। इंसान जीवन के हर मोड़ पर अपने आप को ताकतवर साबित कर सकता है, सही निर्णय ले सकता है और अपने उद्देश्य तक पहुंच सकता है। श्रीमद्भागवत गीता एक अद्भुत कृति है जो हमें शांति, समर्पण और अद्वैत दर्शन का ज्ञान प्रदान करती है। गीता के उपदेश से हमें सलाह प्राप्त होती है कि हमें तात्पर्य और कर्तव्य का सही माना करना चाहिए, जो हमें सही दिशा में आगे बढ़ने में मदद कर सकता है। गीता के उपदेश से हमें यह भी सिखाया जाता है कि हर संघर्ष का सहायता सहिता कर सकते हैं और जीवन के हर समस्या का हल खुद में ही होता है। इसलिए गीता का अध्ययन करना हमारे जीवन में सकारात्मकता और ताकत भर सकता है, जिससे हम संघर्षों का सामना आसानी से कर सकें। इससे हमारी मानवीयता और सहानुभूति बढ़ती है और हम वास्तविक जीवन में सफलता की ऊंची झीलों को भी जा सकते हैं।